श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। देखिए, कल 22 सितंबर को पितृ पक्ष की द्वादशी तिथि है और गुरुवार का दिन है। मात्र आपको एक बेलपत्र से और एक बूंद शहद से बहुत ही अचूक उपाय करना है। पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुनकर के समझाने का पूरा प्रयास करूंगा। देखिए, ये जो उपाय है आपके गुरु ग्रह को मजबूत करेगा, गुरु ग्रह को बलवान करेगा। अगर गुरु ग्रह बलवान होता है तो विद्या अच्छी मिलती है, शिक्षा अच्छी मिलती है, तो बच्चे भी ये उपाय कर सकते हैं। विवाह की अगर समस्या है, तलाक तक की नौबत आ चुकी है या विवाह हो ही नहीं पा रहा है, तो भी आप ये उपाय कर सकते हैं विवाह की कामना के लिए। तीसरी चीज़ ये है, यदि आपको मोटापा है, शुगर है या पेट संबंधित कोई भी परेशानियां हैं, यानी कि रोग मुक्ति के लिए भी ये उपाय आप कर सकते हैं। तो बहुत ही आसान सा उपाय है, क्योंकि ये गुरु ग्रह को मजबूत करेगा। गुरु ग्रह मजबूत होता है तो आपके समाज में, आपके घर में आपका मान सम्मान बढ़ता है। तो इसीलिए आपको ये उपाय ज़रूर करना चाहिए। बहुत ही प्यारा सा उपाय है। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक करें और पहली बार अगर चैनल पर आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। यदि आपको बेलपत्र नहीं मिल पाते हैं तो आपको भगवान शिव के ऊपर चढ़े हुए बेलपत्र को शुद्ध जल डाल करके आप उपयोग में ले सकते हैं। आ गई आपको बात समझ में? ध्यान रखिए, प्यारी सी आपको बिना कटी हुई बेलपत्र लेना है, यानी कि खंडित नहीं होनी चाहिए। ठीक, बेलपत्र में तीन पत्तियां होती है, लेकिन ये जो इस साइड वाला जो हिस्सा दिख रहा है ना, देखिए ये डंडी के यहाँ पर जिससे तीनों बेलपत्र आपकी चिपकी हुई है, जुड़ी हुई है, तो इस डंडी पर आपको शहद लगाना है आपके सीधे हाथ की अनामिका उंगली से, यानी कि सीधे हाथ की चीठी उंगली के पास वाली जो उंगली है ना, उससे आपको शहद लगा देना है यहाँ पर। लेकिन शहद लगाते समय आप किसका स्मरण करेंगे? भगवान विष्णु का। ओम नमो भगवते वासुदेवाय का 108 बार आप जाप करेंगे और यहाँ पर आप शहद की जो बूंद है वो आप लगा देंगे। बहुत ध्यान से इस उपाय को समझना। अब ये जो बेलपत्र है आपको भगवान शिव के ऊपर अर्पित करना है बृहस्पतिश्वर महादेव का स्मरण करते हुए, क्योंकि हमें बृहस्पति को मजबूत करना है, इसीलिए बृहस्पतिश्वर महादेव का स्मरण करते हुए आपको ये बेलपत्र आपको रख देनी है। ध्यान रखें, आप जो शहद लगाएंगे वो चिकनी वाली पत्ती जो होती है ना, उस साइड वाली डंडी पर आपको शहद लगाना है, पीछे मत लगा देना। और जब आप भगवान शिव के ऊपर भी अर्पित करेंगे ना, तो शहद वाला हिस्सा जो है ना भगवान शिव को स्पर्श होना चाहिए, ठीक है। और डंडी जो होगी वो जलाधारी की तरफ होनी चाहिए बेलपत्र की। आगे आपको बात समझ में। अब आपकी जो भी मनोकामना है, अगर बच्चे कर रहे हैं तो शिक्षा की मनोकामना लेकर के करें, अगर बड़े कर रहे हैं जिनका विवाह नहीं हो पा रहा है तो वो विवाह की कामना करने के लिए करें। यदि आपके जीवन में मान सम्मान की कमी है, मान सम्मान प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी के लिए ये उपाय कर सकते हैं। मोटापा, शुगर, लीवर और पेट संबंधित जो भी अगर आपको परेशानियां हैं तो ये समस्या दूर हो ऐसी कामना करके भी आप ये बेलपत्र आप शहद वाली अर्पित कर सकते हैं। तो बहुत ही आसान सा उपाय है, बहुत अच्छी तरीके से समझाने का प्रयास किया है। लेकिन फिर भी अगर आपको कुछ समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती नहीं करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।